तो नमस्कार दोस्ता आपका स्वागत है टेक्निकल प्लस मस्ती में आज हम लोग आया है बिर्शान अगर जहां पर हम लोग आज 5 किलो वाट का सोलर सिस्टम इस्टॉल करने वाले हैं और ग्रिड सोलर सिस्टम तो इस घर पर हम लोग जो है 5 किलो वाट का सोलर सिस्टम लगने वाला विच्छत पर लगेगा और यह मेरा धन्नो नीचे रखा हुआ मेरा बाइक तो फाइनले हम लोग जो है अंदर आ चुके हैं तो यहां पर इनका जो है इस्ट्रेक्टर जो है इधर बना के रखे हैं सर अ अपने खुद एस डिजाइन किये हैं अपने स्ट्रेक्टर का तो डिग्री वगेरा सारा कुछ दो बता दिया कितने डिग्री में रहेगा कैसे रहेगा तो बहुत सारा लोग जो है इसका कितना डिग्री में रहता है यह सब चीज का बार में पता नहीं है तो एक उसके इस चैनल पर आप अगर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब करते हैं और बेल ऐकन को दबा दे ताकि मैं जो भी सोलर से रिलेटेड वीडियो अपरलोड करूँ सबसे पहले नोडिफिकेशन आपके पास आ है तो हमारा पैनल जो है वो यहां पे छत को पर आ चुगा टोटल आठ पैनल है यूट्यल का ही मोनो सोलर पैनल है जो कि 408 करके आठ पैनल है तो इस आठ पैनल का स्ट्रक्चर बनाया गया है और यह हमारा सोलर एजी भी है एर जेंग्चन बॉक्स बहुत कोई इसको जो है डीसी डीवी के नाम से भी जानते हैं और यह हमारे स्ट्रेक्चर भी ज तो भाय लोंग सारे भाय लोंग आ चुका है चत पर और इस तरह से व्यू है यहां का यह टेलको साइड में पड़ता है वह साइड में आपको एक मंदिर दिखाएंगे वीडियो थोड़ा केमरा को जूम करके तो अधर में एक मंदिर भी है तो फानली हमारा जो है इस्ट्रेक पैनल लगेगा फिलाल तो टोटल इसमें जो है बतीस सो वाट का सॉलर पैनल लगने वाला है और यूटियल का अलफा प्लस सॉलर फाइब के भी आड़तालीस बोल्ट का इन्वेटर लगने वाला है तो हमारा जो है इस्ट्रेक्चर रेडी हो गया बीच में भी एक लेग ल लगाते हैं तो पैनल को जो है चड़ाते ऊपरमें उसके बाद इसका नीचे फाउटनर से जो है इसका लेग सब को टॉट कर देंगे ताकि यह हीले नहीं उसके बाद उसे पर कॉंक्रेड ढला बगर कर देना है इस्तुरेक्ट्चर जुआ इस से बना हुआ है और यह स्ट्रेक्चर स्पेसिली इसलिए डिजाइन किया गया कि टंक टंकी जो है पैनल का निचे रहे और पानी ठंडर है तो यह पैनल अभी जो है हम लोग ने चड़ाना चालू कर दिया है तो अभी हम लोग उपर में इसको चड़ाएंगे तो पैनल का दिखता है वारेंटी मैनुबल स्वलर पीवी मोडियल पी ए रसी मोडियल और यहां पे इसका डिटेल्स दिखता है तिके 400 वाट का है 9.72 एमपियर बियोसी जो 49.71 है तो यहां पे आपको सारा डिटेल्स पैनल का आपको जो है देखने को मिल जाता है और पैनल का कनेक्शन कैसे होगा उसका इनवेटर में डिटेल्स लिखा हो रहता है कि इनवेटर को वियोसी कितना से कितना का रिकॉर्मेंट है तो कैसे पैनल का कनेक्शन किया जाता है वीडियो में आपको बताऊंगा तो वीडियो पर बने रहिएगा अगर आप एक वीडियो को समझ गया है और पूरा देख लिए तो आप इसके बाद कोई भी इन्वेटर हो आप इजीली आप इंस्टॉल कर सकते हैं चाहे कितना भी बड़ा सोलर इन्वेटर क्यों ना हो आप आसानी से कर सकते हैं तो फाइनली हम लोगों का जो सोलर पैनल लगना जो है वो चालू हो गिया है और पैनल जो हम लोगों ने एक उपर में अभी लगा दिया चार उनर बोल जो उसका टाइट कर दिया है अब लगाते हैं दूसरे क्यों बीच में लगाए सबसे पहले मीडिल में क्यों लगाए अगर होल वगेरा इदर उदर हो जाता है तो अब उसको जो है इस्ट्रेक्चर क आप इदर उदर शीप्ट करके बढ़िया से मैनेज कर सकते हैं और उसके बाद नीच सारे पैनल को लगा देना है और उसके बाद आपको जो है नीचे फास्टनर मारना है यह एक असान तरीका आपका पैनल का जो होल है वो प्रोपर मेंच कर जाएगा होल डीस मेंच हो गए नहीं तो हम लोगों ने जो है टोटल अभी तक चार पैनल को जो हम लोगों ने लगा लिया है पांच पैनल सोरी पांच और एक लास्ट का इधर एक पैनल छूटा हुआ है तो एक रोम है इस रोम है जो हमारा है टोटल छे पैनल लगना है तो पांच जो हमारा लग चुका ह और काफी सुन्दर भी दीख रहा दूर से और इससे एक फाइदा है सॉलर पैनल चे कि हमारा पैनल का नीचे छाओ बना हुआ रहेगा और टेंकी का पानी जो है वो ठंडा रहेगा तो इस्ट्रेक्चर बनवाना पड़ा इस तरह का और इन्वैटर का डीटेल्स देखके ही आप जो सॉलर पैनल का कनेक्शन का बारे में समझ पाएंगे कि कैसे कनेक्शन होगा तो हमारा जो है टोटल छे पैनल अभी इदर पर लग चुका छेओ पैनल और सारे बंद्या अभी थोड़ा रेष्ट ले रहे हैं गर्मी बहुत है धूप है तो थोड़ा सा रेष्ट कर रहे हैं फिर वापस अपना काम चालू कर देंगे तो यूटील का ही पैनल है जो कि ये पानी बगएर लाके रखे हैं गर्मी है तो पानी बगएर टाइम टाइम पर पीते रहना है और हमारा चैनल पर जो है सिर्फ सॉलर से रिलेटेडी वीडियो अपलोड किया जाता है जो अगर आप सॉलर पे इंट्रेस्टेड है या सॉलर में कोई भी प्रॉब्लम आता है त आप को आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हैं तो हमेंसा जो है कुछ नवक्ष इस चैनल पर वीडियो अपलोड करते रहते हैं और सॉलर का प्रॉब्लम को सॉल्व करते रहते हैं और यहां पर है मंदिर भूबनेस्वर मंदिर टेल को यहां से टावर बहुत अच्छा सहर है छोटा सहर पर बहुत अच्छा है अब इसका नीचे जो है हम लोगों ने वोल्डिंग कर दे रहा है नीचे ताकि उसका ढ़लाय करेंगे तो एक पकड़ बना रहे चारतोर से स्टार टाइप का बना दे रहे हैं वोल्डर को भुला के पार्टी अपने बुला है वह खड़ा रहके जो है मजबूती का काम करवा ले रहे हूँ क्योंकि वह चोटा-चोटा क्लीट दिये थे तो उस पर होल दोनो चाहओ बगएरा में यह उड़ सकता है काफी सुन्दर लग रहा पैनल देखने में तो हमारा जो है वर्लिंग बगएरा का काम हो चुका अभी हम लोंग जो है फास्टर मारेंगे अभी जो है इस पर ड्रील कर रहे है इसमें फास्टर बानेगे और अगर कहीं कुछ छूट रहा हो या गलती हो तो कमेंट करके जरूर बताएगा कि कहीं क्या छूटा या बोलने में कोई प्रॉब्लम है या आपको समझ में नहीं आती हमारा जो हम जो लिंग्वेज यूज करते हैं उससे आपको समझ में आता है या नहीं आता है तो इस कमेंट करके बताएगा और वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट करके जरूर बताएगा तो फाशनर जो है लगबग इस तरह से मार दिया अभी तक दो लेग पे जो है मार दिया है तो इस तरह से सारे लेग पे आपको जो है फाशनर मारना है इससे आपका जो है एक पकड़ बना रहेगा इसको उपर में आपको जो है कॉंक्रिट मतलब ढलाई कर देना है हुए झाल खर में तो सके डालाए करते करते साम हो जाए है यह अंधेरा हो जाए तो वीडियो नहीं बना पाएंगे इस तरह से आप फासचनर सब को मार देना आपको है और अगर आप इस तरह का 5 kWh 1 kwh 2 kwh 3 kwh 5 kwh 10 kwh 15 kwh का शिस्टम लगवाना चाहते हैं तो हमारा आपको mail ID, contact number, सारा कुछ आपको description में देखने को मिलता है और इस पर आभी हम लोग solar panel का connection कर लेंगे और DCDB, ACDB सारा कुछ लगाएंगे तो सबसे पहले आभी हम लोग DCDB, AGV को जो है हम लोग अभी इसको खोल लेता है खोल के इसको और यह जो AGV है यह 3-1 है पर हम लोग जो है 8 panel का 2 string बनाएंगे 4-4 का एक इस्ट्रिंग बनेगा और 4 पैनल का इस्ट्रिंग बनेगा तो यह जो AGV है यह 3-1 है तो हम लोग ने जो है SPD, Fuse Box बगएरा सारा कुछ को निकाल दिया है अब इसको जो हम लोग इस दिवार पे इसको fix कर दिया है अब हम लोग इसको वापस है fuse बगएरा सारा कुछ को assemble करते हैं फिर पैनल का connection करेंगे फिर पैनल का connection करने के बाद इस AGV में connection करेंगे और AGV से जाएगा हमारा inverter में DC cable तो finally हमारा AGV का box वो ready हो चुका वापस इसमें आपको तीन fuse देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको SPD देखने को मिलता है यह तीनों fuse है यह वाली जो है यह red है और एक false fuse अभी फिलाल लगा हुआ है तो यह दोनों का हम लोग यूज़ करेंगा और इधर जो है तो negative का हम लोग यूज़ करेंगे और यहाँ से आपका output निकलेगा यह negative और positive दोनों और यह SPD और यहाँ पर हम लोग connect करेंगे पैनल से अर्थिंग मतलब बोडी अर्थिंग इस ट्रेक्चर से अर्थिंग आएगा आएगा आपका SPD में तो फाइनली हमारा जो है पैनल का केवल सबको अलग कर दिया है और साम हो गया तो थोड़ा जो है कलाड़ी दीख रहा है और वो मैं हूँ जो केवल पकड़के खड़ा हूँ अब इसका connection करने वाला हूँ इसका connection यह चार पैनल का जो है सीरीज में connection किया है पीछे तरफ में दो पैनल है तो उसका भी हम लोग सीरीज किया है फिर वहां से लाके इधर दो पैनल को जो है connect किया है तो टोटल चार पैनल का एक श्ट्रिंग बना है अब देख सकते हैं नेगेटिव और पोजेटिव को series connection करते हैं और positive positive negative negative को अगर आप connect करते हैं उसको parallel connection करते हैं तो अभी सारा जितना भी केवल सबको लगा रहे हैं तो यह बढ़िया से लगा नहीं था अभी लगाईए यह भीया आए हैं सिखने के लिए इनको solar का काम सिखना है तो साथ में लेकर आए है कि अगर कहीं पर काम खराब होता तो कमेंट करके जरू बताईएगा कि कहीं पर अगर गलत करते हैं उस पर टोकोना भी बहुत जरूरी रहा ताकि उसकाम को सुधार पाएं तो फाइनली अमारे जो आप पैनल का कनेक्शन अल्मोस्ट हो चुका है कि मांच नहीं रहा तो थोड़ा केवल चाहिए क्योंकि इनका दिखना भी चाहिए अच्छा और यह छट से ब्भीव है इस तरह का और इस छट से जो है मेरा घर की ओर दीक रहा है वो जो आपको पाड़ी दीक रहा हो पाड़ी के किनारे में मेरा घर है तो मैं आता हूं वहाँ से तो अभी काम करते हैं तो साम हो गया तो कल फिर मिलते हैं next day दूसरा दिन आएंगे तो bye फिर आएंगे वापस तो वापस दूसरा दिन आया है साइड पर और अभी जो है पैनल का connection हम लोग नहीं किये थे ACDB में connection नहीं दिये थे तो अभी हम लोग उसका काम करने वाले हैं तो proper हम लोगों का जो है वारिंग complete हो चुका है अब देख सकते हैं ये जो है ये पैनल का 4 केबल आया है इधर से 5 केबल है टोटल एक structure शे बोडी आर्थिंग आया है आपका SPD में जो लगेगा वो तो अभी उसको identify करना है और ये चला जाएगा हमारा inverter में negative और positive तो सबसे पहले आपको जो identify करना है कि कौन सा positive है और कौन सा negative है तो अभी देख सकते हैं यहाँ पे 180 वोल्ट जो है वो दीख रहा है DC तो अभी हम लोग को जो positive है उसको tape मार देना है red tap तो हमारे पास red tap नहीं है तो उसमें पीला टेप पानना पड़ेगा तो दोनों string का आपको जो है चेक कर लेना है कि कौन सा positive है और कौन सा negative है क्रोस चेक करके देखना भी बहुत जोर रही है क्योंकि कहीं अगर आप गलत करते हो यह आपका meter जो है गलत reading बता रहा हो negative का जगा positive बता दिया या positive का जगा negative बता दिया तो वैसे condition में आपका connection बगएरा गलत हो सकता है तो प्रोस चक करके देखना बहुत जोर रही है आप देख सकते हैं मीटर में आपको जो 180 बोल्ट दीखता है 79 80 के आसपास तो दोनों इस्ट्रिंग को जो है चेक कर लेते हैं सबसे पहले 180 दोनों इस्ट्रिंग को चेक कर लेते हैं 180 वोल्टेज जो है अभी ड्रॉप नहीं हो रहा है क्योंकि अभी धूप जो है अच्छा कासा धूप है और धूप थोड़ा बिच बिच में आसमान जो है थोड़ा मतलब क्लावडी भी हो जा रहा है तो अभी इसको हम लोग जो आइडेंटिफाइ करने के लिए इस पर हम लोग अभी पिला टेप मार देते हैं मतलब यह पोजेटिव वाली केबल है तो दोनों पोजेटिव केबल को जो है या पोजेटिव नेगेटिव को आइडेंटिफाइ करने के लिए पिला और ग्रीन टेप का हम लोग यूज़ कर लेते हैं तो जिस पर ग्रीन मार रहे हैं वह नेगेटिव है और जिस पर पीला मार रहे हैं वह पोजेटिव है कि तो सब सब पहले हम लोग एजीवी में पोजेटिव वाली वायर दोनों वायर को यहां पे लगाएंगे तो यहां पे जो है आप कोई भी केवल को आपको जहां अच्छा लगा आप वहां पे लगा सकते हैं क्योंकि दोनों positive जो है वहाँ पे जाके आपका parallel हो जाएगा पहले तो series में connection किया है उसके बाद यह parallel हो जाएगा तो अब इस पर हम लोग जाए है लग लगा देते हैं तो लग लगाना है तो हमारा crimping tool जो है वो अच्छूट गया है तो plus से बढ़ियां से दबा देते हैं वो area जो है वो heat होने लगता है या heat होते होते यह spark होके आगर जल भी सकता है तो और इस पर अभी हम लोग tape मार देते हैं तो जो positive है उस पर हम लोग पीला tape को यूज किया है तो यहाँ पे भी जो है पीला tape को यूज कर लेते हैं तो दोनों में से मैं आपको उसी तरह से कर देना लग वग्यरह सारा कुछ सब में आपको लगा देना है इसमें भी आपको जब लगा देना है पिंट डायप اللओ तो हम लोंग जब सॉलर पैनल का जो पैनल से जो हम लोंग Αज़ी भी तक लाएं हैं केबल वाल मों 625 ARM का केबल को जोज किया है कि अद्ब में नइए थोड़ा सगे офद लिए हैं जाने ई Canada को साथ हमको छिलना पड़ जाए है तो फाइनली हम लोगों नो जो आए कर लिए हैं पोजाटिम को पोजेटिव वाले वायर जो है यहां पर एक fuse box में चला गया देख सकते है एक पोजेटिव वाले cable जो है वो fuse box में चला गया इसको tight कर दे रहे अब दूसरे वाले positive वाले जो cable wire है उसको भी लेना है और उसको भी tight कर देना है तो यह हमारा दूसरा जो है cable उसको tight करते है दोनों positive को अगर आप एक साथ पकड़ लेंगे तो कुछ नहीं होगा अगर आप positive negative को पकड़ लेते एक साथ तब तो हो गया कहानी तो गलती से भी कभी जो है solar panel का negative positive को नहीं पकड़ना है ऐसा गलती करना ही नहीं है तो अभी दूसरे वाले positive वाले जो है cable उसका हम लों लगाते है तो हमारी यह दूसरा positive cable जो है वो लग रहा है और हमेंसा insulated tools से ही काम करें यह जो tools से यह insulated नहीं है क्योंकि यह पूरा open है अगर कहीं से भी current उस screwdriver या पेचकस पर आ रहा हो तो वो समय आपको current लग सकता है तो insulated tools से ही काम करें तो इसका cape बगर अभी सारा कुछ को लगा देते हैं तो गर्मी काफी ज़्यादा है तो मैं आराम से बैठके इसको दीरी-दीरे tight करते हैं अब बले-बले कर रहे थे तो अभी जो है इसको negative वाले केबल को दोनों केबल दोनों string का negative केबल को जो अभी लगा रहे है तो दोनों केबल जो है वो लग चुका है इसके बाद हम लोग जो है structure का body structure का जो अर्थिंग आया है उसका हम लोग SPD में connection देंगे तो एक यहां पर total जो है फिलाल दो अर्थिंग बनाए एक lighting एर्ष्टर के लिए एक structure का body earth के लिए inverter पर भी body earth होता है और होता है तो पर उसमें हम लोग नहीं दिया है party का budget काम है तो इसको जो है इसका सारा कुछ tight कर देते हैं तो हम लोगों जो है एक अर्थिंग साम को complete कर चुके था इसलिए उसका वीडियो नहीं बना पाएं तो अभी इसमें हम लोग चेक करके देखेंगे कि बोल्टेज बगरा प्रोपर आ रहा है या नहीं आ रहा है तो आप देख सकते हैं अभी फ्यूज को जो हम लोग लगाए नहीं तो अभी थोड़ा बादल चाहे हुआ तो 176 के आसपास जो है आपको बोल्ट देखने को मिलता है एक इस्ट्रिंग पर श्यम दूसरे इस्ट्रिंग पर भी चेक करके देख रहे हैं तो वहीं बता रहा है तो अभी फ्यूज को हम लोग बंद कर दिया है तो यहां पर आप देख सकते हैं 16867 के आसपास जो देखने को मिल रहा है क्योंकि अभी थोड़ा सा वेदर जो है थोड़ा क्लावडी है आसमान साप हो जाएगा तो वोल्टेज जो हो ठीक हो जाएगा अभी इस पर हम लोगा द दिया है और यहां से आर्टपूट निकल के हम लोग लेके जाएगे इन्वेटर में इसको भी जो आप प्रोपर टाइट कर दिया है और इस पर हम लोग बढ़ियां से वारिंग बगए रखिया है और नीची आप देख सकते हैं जिस पर हम मिटर रखे हैं वहां पर बात में ही इस तरह से बहुत सारे लोग जो है टीना सरसो तेल वाली जो टीना आता है वह इसे टीना पर जो है बॉक्स बनाता है और उस बॉक्स में ढ़लाए मैटरियल डाल देते हैं ताकि एक पकड़ बना रहे है और नीचे छट पर चिपिंग कर देते हैं हलका ताकि यहां से आर्ट्पुट निकलेगा, AGB से, यह DCDB, बहुत सारे लोग इसको DCDB बोलते हैं, बहुत सारे लोग इसको AGB भी बोलते हैं, तो यह AGB से आम लोग अब जो आए, अलग-अलग नामों से जाने जाता है इसको, एरे जैंक्शन वॉक्स डिस्टी डिवी का फुल फॉर्म होता है डिस्टी डिस्टीबुशन वॉक्स तो दोनों केबल जो है नेगेटिव पोजेटिव दोनों अमारा लग गया है और नीचे दूसरा जो है वह अर्थिंग अड़ा यह रेडी हो रहा है यह हमारा लाइटिंग एरेश्टर के लिए रेडी हो रहा है तो इसका आपको जो है वीडियो बना के नहीं दिखा पार है क्योंकि नीचे पत्तर पगएर आ गया है तो पार्टिक खुद बोले कि हम अर् वड़ीयर दोनों हो चुका है तो इसका आप लोग बाद में करेंगे अ मुझा चलते हैं आप लोग जो है एजिदीवी क्यों यह सिंगल फेज ए से डिवार पे सिंगल फेजिशंक ए यहां फे आपको देखने को मिलता है और यहां पर आपका लगा हुए है है MCB, हवल्स का यहां डेंजर का हाई वोल्टेज का सेंबल है, यहां SPDI है, टर्मिनल बगरा है, fuse है, स्वारी MCB है, तिसको हम लोग खोल लेते हैं सबसे पहले, क्यूंकि दिवार पे जो है, इसमें ड्रील बगरा मारना है, तिसको जो है, सबसे पहले खोल लेते हैं और बहुत गर्मी है यहां पर और ये सारा जितना भी वीडियो बनता, सारा कुछ मुवाइल से ही बनता है और काम भी करना पड़ता है इसलिए बीच बीच में जो है वीडियो बहुत सारा बहुत कुछ जो आपको आपपको नहीं दिखा पाते हैं तो यहां पर थोड़ा सक रह लेते सबसे पहले यह हमारा बैटरी जो है यूटेल का है इस सॉलर बैटरी है जो की 150 एंपेर का एक बैटरी है तो यहां पर टोटल जो है चार बैटरी लगना है तो तो टोटल चार बेटरी लगना है 48 बोर्ट का सिस्टम इन्वेटर जो है वो 48 बोर्ट का है तमारा नीचे का भी वारिंग हो गया जो ACV से निकल के इनका घर उपपे जाएगा तो फाइनली उसका वारिंग हो चुका आपको यहाँ पर केवल जो दिख रहा है एक आउटपूट है एक इन्पूट है मतलब हम एक जो है इन्वेटर में ग्रीड कनेक्शन देगा और एक इन्वेटर से आउटपूण दिकल के जाएगा जो कि घर में चलाएगा तो हम लोग ट्राइल भी लेके देखेंगे एसी बगरा चला के इनका जो है तीन एसी है तो देखते हैं कितना एसी चल जाता है और यह हमारा भाई बहुत दिनों बाद आया हमारे साथ में रेंच लेके खड़ा है मुसकराते हुए तो फाइनली हमारा बैटरी का कनेक्शन हो गया है और यहां पर आते हैं अभी देख सकते हैं पैनल वगरा सारा कुछ जो है उसका काम हो चुका है नीचे जो है ड़लाई भी हो गया सारा कुछ नीचे ड़लाई बगरा मतलब उसका फान्डेशन वगरा जो है अब देख सकते हैं जाम हो गया है और यह हमारा AGV से भी जो है केबल का कनेक्शन कम्पलीट हो गया तो अभी हम लों सबसे पहले चलते हैं इन्वेटर में और वहां पर उसका कनेक्शन करते हैं तो आज आदमी है हम दो जन तो थोड़ा सा दिक्कत हो रहा पूरा वीडियो आपको नहीं दिखा पा रहे थे तो मेंट टोपिक आपको हम बता देते हैं में मेंट टोपिक तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बुलू वाले जो वायर गया है वो ACDB से आटपूट निकल के गया इनका मेंट स्विच में चैंजोबर में और यहाँ पर ग्रीन वाली जो वायर है यह इनवेटर से आटपूट के केवल इधर आपका टर्मिनल में आए टर्मिनल से होते हुए आटपूट निकल तो अब बताते हैं कि यह सॉलर पैनल का कनेक्शन कैसे होता है तो सबसे पहले आपको इनवेटर का डिटेल्स पढ़ना होगा कितना DC भोल्ट का है तो यह हमारा 48 भोल्ट का मतलब चार बेटर के सिस्टम का है SP भी आपको देखने को मिलेगा 80 से लेके 230 BDC तबका एक पैनल का भियोसी होता है वो 49 एक मोनो पैनल का 49 है तो अगर हम दो पैनल का सिरीज करते हैं तो हमारा कितना होगा 95 या 94 के आसपास आपको देखने को मिलेगा उसका भी ओसी बोल्टेज तो अगर थोड़ा से क्लाडवी वेदर होता है और 80 भोल्ट से कम हो जाता है या 80 से कम हो जाएगा मतलब 150 से उपर रखना 230 से ज़्यादा भी नहीं होना ची तो हम लोग इसलिए जो है चार पैनल का एक श्ट्रिंग बनाए है तो यहाँ पर टोटल आठ पैनल है तो दो श्ट्रिंग बनाए है और यहाँ पर आपको जो है यह आउट्पूट का केबल दोनों केबल जो आपको दिखाए है यह आउट्पूट का है और साइड में सोलर का और बैटरी का दो केबल है यह नेगेटिव और पोजेटिव और चारो बैटरी का जो कनेक्शन होने वाला है चारो बेटरी के सिरीज में कनेक्शन होने वाला है और लास्ट में आपके पास जो एक दो बचता है बेटरी में पॉइंट वो आपका इनवेटर से नेगेटिव और पोजेटिव दोनों जाके लग जागा तो बहुत सारा हम ऐसा 48 बोल्ट का बेटरी का कनेक्शन कैसे किया जाता है उसका वीडियो बनाके अपलोड कर दिया है तो अभी हम लोग जाए इनवेटर को आन कर दिया है यूटियल अलपा प्लास सोलर पीस्यू तो इसको अभी हम लोग आन करके इसका ट्राइल लेते हैं तो अभी आप देख सकते हैं डिस्पेले में भी सिस्टम आन, इनवेटर आन, एस्पी भी चार्जिंग आन तो यह प्रोपर जो है अभी काम करना चालू हो गया तो अभी हम लोग एसी बगेरा को चला के देखते हैं इनका जो टोटल 3AC है, तो 3AC तो सम्भव नहीं है तो 2AC को चला के देखते हैं, और इनका देख सकते हैं बैटरी जो है कितने बोल्ट से चार्ज कर रहा है तो सारा कुछ आपको डिस्पेले मने देखने को मिल जाता है तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंड करके जरूर बताईएगा और अगर आप इस तरह का सोलर सिस्टम लगाना चाहते हैं तो आप हमसे संपर कर सकते हैं हमारा नमर जो आपको डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जागा सो दोस्तों फिर मिलते एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई जय हिन जय भारत